हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार एंड welcome to समाधान। साथियों, bihar civil court exam date को लेकर आप सब काफ़ी परेशान हैं। आप सब काफ़ी दिनों से सोशल मीडिया हो या हर जगह आप लोग यही पूछते हैं कि इसका एग्ज़ाम डेट कब आएगा। तो कल एक नोटिस आया है साथियों, जो एग्ज़ाम डेट को लेकर के बताया जा रहा है, जिसमें आपका एग्जामिनेशन की डेट ग्यारह फरवरी से बताया जा रहा है और आगे भी जो दो तीन डेटें हैं उसमें बताई गई है। तो सारा चीज़ यहाँ पर हम लोग क्लियर करने वाले हैं, कब से क्या है, कब एग्जामिनेशन होने वाला है। और साथ में साथियों ये भी डाउट क्लियर करेंगे, क्योंकि जो अड़सठवीं बीपीएससी का पीटी का एग्जाम होने वाला है उसका पहले से ही डेट निर्धारित है, जो कि बारह फरवरी को बताया गया है। अब ऐसे में जो दोनों फॉर्म को अप्लाई किए हैं वो लोग भी काफ़ी परेशान हैं कि ग्यारह को एग्जाम देंगे, फिर बारह को पीटी एग्जाम है, ऐसे में कैसे हम लोग एग्जाम में अपीयर होंगे। ये काफ़ी परेशानी हो रही है उन लोगों की। ये बातें जो मैं यहाँ पे क्लियर करने वाला हूँ आप सबका कि आखिर ये क्या है, क्या है इसकी सच्चाई। तो चलिए सबसे पहले उस नोटिस को देखते हैं और फिर आगे इस पर डिटेल में बात करते हैं। तो यहाँ पे नोटिस ओपन करेंगे साथियों, तो देख सकते हैं ये नोटिस है और यहाँ पे लिखा है offline exam held for class third group C post in the subordinate courts of Bihar in the light of the Bihar civil court officers and staff recruitment promotion transfer and other services conditions rules 2022 यहाँ पे लिखा है। The details of the exam dates are the following. तो यहाँ पे नीचे देखेंगे तो ये डेट बताया गया है। यहाँ पे डेट देखें उससे पहले साथियों, अगर कौन कौन से लोग हैं जो बीपीएससी और सिविल कोर्ट दोनों का एग्जाम के लिए अप्लाई किए हैं और उनको कहीं ना कहीं टेंशन हो रही है कि हम कैसे एग्जाम में अपीयर होंगे, क्योंकि लगातार एग्जामिनेशन से, वो कमेंट करके जरूर बताएं। तो यहाँ पे दिया गया है कि नेम ऑफ पोस्ट और यहाँ पे वैकेंसी दिया गया है और यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट नोटिस नंबर दिया गया है और यहाँ पे आपका एग्जाम डेट दिया गया है। तो क्लर्क के लिए बताया गया है आपका कि ग्यारह फरवरी को एग्जाम होगा आपका। ये स्टेनोग्राफर का डेट बताया गया है, ये भी ग्यारह तारीख को होगा। और court reader cum deposition writer का यहाँ पे चौदह को बताया गया है और वहीं प्यून ऑर्डिनरी का यहाँ पे पंद्रह फरवरी को बताया गया है। और नीचे यहाँ पे आएंगे तो देख सकते हैं all candidates can download their admit card on बीस एक दो हज़ार तेईस। The admit card will be uploaded on the official website of civil courts. और यहाँ पे वेबसाइट दिया गया है, यहाँ पे सिग्नेचर भी दिया गया है, यहाँ पे ऑथोराइज सिग्नेचर यहाँ पे दिखाया गया है। तो देख सकते हैं इस प्रकार से ये नोटिस कल से ही वायरल हो रहा है। अब इस नोटिस की सच्चाई जानने के लिए सबसे पहले हम लोग चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे कि क्या वहाँ पे कोई अपडेट है या नहीं है। तो यहाँ पे देख सकते हैं साथियों, हम लोग आ चुके हैं जो सिविल कोर्ट का ऑफिशियल वेबसाइट है और यहाँ पे देखेंगे तो एग्ज़ाम डेट को लेकर के कोई यहाँ पे नोटिस नहीं दिया गया है। अब जब ऑफिशियल वेबसाइट पे नोटिस नहीं दिया गया है तो हम लोग आखिर इस नोटिस को सच्चाई के तौर पर क्यों लें और सच्चाई के तौर पर नहीं भी लें तो क्यों ना लें। चलिए इसके बारे में बात करते हैं कि आखिर ये क्यों नोटिस जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर नहीं है, तो क्या नोटिस ये सही है या गलत है।
तो एक्चुअली में साथियों आप सबको पता होगा कि जो वैकेंसी सितंबर में आई थी तो एक्चुअली में यहाँ पे लिखा था, जो नोटिस था कि कैसे आपको फॉर्म ऑनलाइन करना है। तो यहाँ पर दिया गया था कि online applications are invited from all Indian males and female candidates. तो उसी को यहाँ से एडिट करके और यहाँ पे कर दिया गया है offline exam held full class third यानी ग्रुप सी। यानी कि सबसे पहली बात ये नोटिस एडिटेड किया गया है। दूसरी बात कि यहाँ पे वैकेंसी का डिटेल्स दिया गया था, तो वैकेंसी का डिटेल्स रहने दिया गया और यहाँ पे एग्जाम डेट को ऐड कर दिया गया है। नीचे आएंगे तो यहाँ पे सिग्नेचर वही था और यहाँ पे डेट है, तो डेट हालांकि यहाँ पे कट गया है, लेकिन बहुत सारे नोटिस में डेट भी दिख रहा है, तो डेट को डुप्लीकेट एडिट करके यहाँ पे ऐड कर दिया गया है। तो अब क्या आपका एग्जामिनेशन है वो सही में फरवरी में होगा या नहीं होगा? तो देखिए सबसे पहली बात कि ये नोटिस फेक है, तो जो भी दोनों फॉर्म अप्लाई किए थे बीपीएससी और सिविल कोर्ट, वो तो पहले परेशान ना हो, क्योंकि फरवरी में आपका एग्जामिनेशन नहीं होने जा रहा है, ये कोई ऑफिशियल न्यूज़ नहीं है। और दूसरी बात की चांस क्या है, कब एग्जामिनेशन होने वाले हैं। देखिए फरवरी में ऑलरेडी ट्वेल्थ और टेंथ का एग्जामिनेशन चलता है बिहार बोर्ड का, तो पूरी सेंटर रिजर्व रहती है उसके एग्जामिनेशन के लिए। और ऐसे में अभी बारह फरवरी को बीपीएससी ले लेगा अपना एग्जाम, जो एक डेट बच रहा था। उसके बाद से आपका जो सीएसबीसी है, सीएसबीसी का जो उनतीस जनवरी को एग्जाम होने वाला था मद निषेध का, उसका भी पोस्टपोन कर दिया गया है। तो वो भी हो सकता है कि फरवरी लास्ट या मार्च के फर्स्ट वीक में लिया जाए। इसके बाद से आपका B S C C G L third grade जो बी सी जी एल थ्री है, उसका भी एग्जामिनेशन होने वाला है पीटी का, उसको भी लेकर के डेट मार्च में ही आएगा। तो ऐसे में अभी एग्जामिनेशन है वो आपका मिड मार्च के बाद ही होगा, इसके पहले एग्जामिनेशन नहीं होगा। लेकिन आप लोगों को इन अफवाहों से बचना है, जो भी वायरल नोटिस आ रहा है उसकी सच्चाई जानना है, क्योंकि हर जगह ये नोटिस को आ, ऐसे ही बताया जा रहा है, जबकि इसकी सच्चाई कुछ और ही है कि ये फेक नोटिस है। तो बिल्कुल फेक नोटिस से आपको बचना है। यहाँ पे हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक न्यूज़ मिलता है। तो सबसे पहले तो चैनल पर हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और तैयारी अपना करते रहें, क्योंकि कुछ होते हैं ऐसे मानसिकता के लोग जो ये सोचते हैं कि फेक नोटिस वायरल करके और आपके जो स्टडी है उसको डिस्टर्ब करें, लेकिन आपको डिस्टर्ब नहीं होना है, सही न्यूज़ को देखना है। तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बाकी अपडेट के लिए जो भी अपडेट आएगा आपको तुरंत मिल जाएगा। धन्यवाद।